अज़ीज़ तलबा और तालिबात, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से पेश किए जाने वाले इस तदरीसी प्रोग्राम में मैं डॉक्टर एस मकबूल अहमद आपका खैर मकदम करता हूँ। आज का मौजू बीएससी साल अव्वल तलबा के लिए है। नबातियात और हैवानात के अलावा साइंस की एक वसी शाख है जिसको माइक्रोबायोलॉजी या खुर्द हयातियात कहते हैं। खुर्द हयातियात या माइक्रोबायोलॉजी में मुख्तलिफ़ किस्म के खुर्द अजसाम या माइक्रो ऑर्गेनिज़म का मुताला होता है। खुर्द अजसाम मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, जैसे वायरस, आर्की बैक्टीरिया, माइकोप्लास्मा, नीलगू सब्ज़ालजी, फंजाई वगैरह वगैरह। इनके अलावा चंद ऐसे खुर्द अजसाम अपने अतराफ़ पाए जाते हैं जिनको हम अपने सादा आँख से नहीं देख सकते हैं। ये अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के लिए बेहद ज़रूरी हैं, जैसे कि चंद खुर्द अजसाम दूध को दही में तब्दील करते हैं, ज़मीन को ज़रख़ेज़ बनाते हैं। इसके अलावा सनत में इसका भरपूर इस्तेमाल होता है। इसके अलावा खुर्द अजसाम पौधों और हैवानात में मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों को फैलाते हैं। जी हाँ, अब आप समझ गए होंगे मैं किन खुर्द अजसाम या माइक्रो ऑर्गेनिज़म के बारे में बात कर रहा हूँ। ये है Bacteria, जिसको जरासिम भी कहते हैं। जरासिम या Bacteria को 1676 में एंटन वॉन लेवेनहुक ने बारिश के पानी से दरियाफ्त किया। जरासिम के मुताला को जरसोमियात या बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। बाज़ पौधों और हैवानात में Bacteria तुफैली हैं, लेकिन जरासिम अक्सर गंद पौधे या सैप्रोफाइट्स कहलाते हैं। मुर्दा या बेजान नामियाती मादे की तहलील में मदद करते हैं। शक्ल की बुनियाद पर जरासिम मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, जैसे कुर्रानुमा स्पेरिकल शेप, सलाखनुमा रॉड शेप, कामानुमा यानी कॉमा का शक्ल का होता है और मरगुलीदार यानी स्पाइरल शेप। जैसा कि आप ये स्लाइड देख रहे हैं, इस स्लाइड में ये जो Bacteria नज़र आ रही है कुर्रनुमा यानी स्पेरिकल शेप Bacteria और उसी तरह से स्पाइरल शेप यानी मरगुलीदार Bacteria है और ये जो Bacteria नज़र आ रही है सलाखनुमा यानी इस Bacteria रॉड शेप की शक्ल की होती है। कुर्रानुमा Bacteria को कोकस कहते हैं, सलाखनुमा जरासिम को बैसिलस कहा गया है। उसी तरह से कॉमा नुमा Bacteria को विब्रियो कहते हैं और मरगुलीदार जरासिम को स्पाइरिलम कहते हैं। ये आप जो स्लाइड देख रहे हैं इसमें कॉमा शेप जरासिम इस तरह से इसको विब्रियो बैक्टीरिया कहते हैं और इसके अलावा कुर्रबी शक्ल का बैक्टीरिया कोकस है और दूसरा सलाखनुमा बैक्टीरिया इसको बैसिलस कहते हैं और तीसरा मरगुलीदार जरासिम इसको स्पाइरिलम कहते हैं। बाज़ जरासिम माहौल की तब्दीली की बुनियाद पर अपनी शक्ल को तब्दील करते हैं। ऐसे जरासिम को प्लियोमॉर्फिक बैक्टीरिया कहते हैं, मसलन एसिटोबैक्टर एसिटाई। जैसा कि आप ये स्लाइड देख रहे हैं, इस स्लाइड में तमाम बैक्टीरिया अपनी शक्ल को तब्दील करते हैं, इसलिए इन बैक्टीरिया को प्लियोमॉर्फिक बैक्टीरिया कहा गया। कुर्रानुमा जरासिम तन्हा या जोड़े में पाए जाते हैं। अगर तन्हा हो तो इस हालात को मोनोकोकस कहते हैं। उसी तरह से अगर कुर्रानुमा बैक्टीरिया जोड़े में हो तो डिप्लोकोकस कहा गया है। जैसा आप स्लाइड देख रहे हैं, कुर्रानुमा जरासिम आपस में जुड़े हुए हैं, इस हालात को डिप्लोकोकस कहते हैं। उसी तरह से अगर कुर्रानुमा के जरासिम आपस में एक जंजीर नुमा साख्त बनाते हैं तो इसको स्ट्रेप्टोकोकस कहते हैं। उसी तरह से कभी कभार बैक्टीरिया अंगूर के गुच्छे की शक्ल में नज़र आते हैं, यानी कुर्रे कुर्रानुमा शक्ल के बैक्टीरिया आपस में जुड़कर एक गुच्छे की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। इस हालात को स्टेफाइलोकोकस कहते हैं। इसके अलावा बाज़ बैक्टीरिया तख्ती नुमा शक्ल के होते हैं, इसको सारसीना भी कहते हैं। जरासिम में हरकत किस तरह से वाक़ होती है? जरासिम में हरकत या लोकोमोशन इन बैक्टीरिया। जरासिम में हरकत बाल नुमा साख्तों की मदद से होती है। इस बाल नुमा साख्त को सूतिये या फ्लैजिला कहते हैं। कुर्रा नुमा और बाज़ सलाख नुमा जरासिम में सूतिये गैर मौजूद होते हैं, इसलिए ये हरकत नहीं करते हैं। सूतों की तादाद और मुकाम के बुनियाद पर बैक्टीरिया को मुख्तलिफ़ किस्मों में तकसीम किया गया, यानी सूतों के मुकाम, पोजीशन और नंबर की बुनियाद पर बैक्टीरिया मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं। जैसा पहला मोनोट्राइकस, दूसरा एम्फीट्राइकस, तीसरा लोफोट्राइकस, चौथा पेरीट्राइकस और पंचम एट्राइकस। अगर बैक्टीरिया के किसी एक सिरे पर एक सूता हो तो इस हालात को मोनोट्राइकस कहते हैं। जैसा आप स्लाइड देख रहे हैं, इस स्लाइड के बैक्टीरिया के जिस्म के कोई एक सिरे पर जुनूबी या शुमाली सिरे पर एक सूतिया मौजूद है, तो इसलिए इस हालात को मोनोट्राइकस कहा गया। बाज़ बैक्टीरिया के दोनों सिरों पर सूते मौजूद होते हैं, इस बैक्टीरिया को एम्फीट्राइकस कहते हैं, यानी बैक्टीरिया के दोनों सिरे पर एक सूतिया मौजूद होता है।
तीसरा, और अगर कोई एक सिरे पर एक से ज़ायद सूतिये मौजूद होते हैं, उस Bacteria को लोफोट्राइकस कहते हैं। चौथा, और अगर Bacteria के खलिए के अतराफ कसीर तादाद में सूतिये पाए जाते हैं तो इस Bacteria को पेरीट्राइकस कहा जाता है। और बाज़ जरासिम में देखा गया कि जरासिम के जिस्म के अतराफ सूतिये या फ्लैजेला गैर मौजूद होते हैं। इस हालात को एट्राइकस कहा जाता है। जैसा आप स्लाइड देख रहे हैं, इस स्लाइड में जरासिम के जिस्म के अतराफ सूतिया या सूतिये फ्लैजेला गैर मौजूद है। सूतिये Bacteria में हरकी आज़ा कहलाते हैं। ये फ्लैजेलिन नामी लहमियात या प्रोटीन से बने होते हैं। इसकी जिसामत चार ता पाँच माइक्रॉन की और दबासत 120 ऑंगस्ट्रॉम की होती है। बाज़ खलियों में इसकी लंबाई खलिए से 10 गुना लंबी होती है। शक्ल की बुनियाद पर सूतिये की साख्त को तीन हिस्सों में तकसीम किया गया: असासी जिस्म, हुक और फिलामेंट, जिसको रेशा भी कहते हैं। हुक असासी जिस्म और रेशे के दरमियानी हिस्सा होता है। असासी जिस्म खलवी दीवार और प्लाज्मा झिल्ली में पाई जाती है। असासी जिस्म में दो जोड़े हल्के या रिंग्स पाए जाते हैं। पहला जोड़े का रिंग यानी पहला जोड़ खलवी दीवार में होता है, जिसको पी और एल रिंग्स कहते हैं। जैसा आप स्लाइड देख रहे हैं, एल और पी रिंग खलवी दीवार में पाए जाते हैं और दूसरे एस और एम रिंग ये प्लाज्मा झिल्ली के अंदर धसे हुए होते हैं। हुक असासी जिस्म और रेशे या फिलामेंट के दरमियानी हिस्सा है। फिलामेंट एक मखसूस किस्म के लहमियात से बना होता है, जिसको फ्लैजेलिन कहते हैं। बाज़ ग्राम मनफी जरासिम में पूरी खलवी सतह पर सूतियों की तरह साख्तें पाई जाती हैं। इनको पिली या फिम्ब्रिए कहते हैं। ये पिलिन नामी लहमियात से बने होते हैं। तौलीद में हिस्सा लेते हैं। जैसा आप स्लाइड देख रहे हैं, इस स्लाइड में लंबी लंबी जो साख्तें नज़र आ रही हैं रेशे नुमा, इनको पिलाई या फिम्ब्रिए कहते हैं। ये तौलीद में अहम रोल अदा करते हैं, इसलिए इनको सेक्स पिलाई भी कहा गया। रंग रेजी या स्टेनिंग के बुनियाद पर Bacteria को दो ग्रुप्स में तकसीम किया गया, ग्राम मुस्बत जिसको ग्राम पॉजिटिव Bacteria और दूसरा ग्राम मनफी या ग्राम नेगेटिव Bacteria कहते हैं।
ग्राम मुस्बियत और ग्राम मनफी बैक्टीरिया को क्रिस्टियन ग्राम नामी साइंसदान ने रंग रेजी तरीक़े से दरियाफ्त किया। रंग रेजी तरीक़े में पहले राइजोबियम बैक्टीरिया को लिया जाता है। अज़ीज़ तलबा, आप लोगों को पता होगा कि फैबेसी ख़ानदान के तमाम पौधों के जड़ों पर जड़ करीबचे या रूट नॉड्यूल्स पाए जाते हैं। जैसा कि आप स्लाइड देख रहे हैं, ये जो कुर्रे नुमा साख्त जो नज़र आ रही है, इनको नॉड्यूल्स कहते हैं या जड़ करीबचे कहते हैं। इन जड़ करीबचों में राइजोबियम नामी बैक्टीरिया कसीर मकदार में पाए जाते हैं। ये माहौल में पाए जाने वाले नाइट्रोजन को तस्बियत करते हैं, यानी माहौल में पाए जाने वाले नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। इस तरीक़े में एक स्लाइड पर बैक्टीरियल स्मीयर को लिया जाता है, यानी बैक्टीरियल लेप को लिया जाता है। इसमें क्रिस्टल वायलेट महलूल को मिलाया जाता है। बाद में रंग को पानी से धो दिया जाता है। इसके बाद आयोडीन महलूल से तरकीब दिया जाता है। इस मरहले पर जरासिम पर्पल रंग के नज़र आते हैं। तब इसको इथाइल अल्कोहल से धो दिया जाता है। जिस जरासिम में इथाइल अल्कोहल के तरकीब खाने के बाद पर्पल रंग कायम रहता है, उस जरासिम को ग्राम मुस्बत जरासिम कहते हैं। जैसा आप स्लाइड देख रहे हैं, ये ग्राम मुस्बत जरासिम है, यानी रंग कायम है, और दाहिने जानिब ग्राम मनफी इसलिए कहते हैं कि पर्पल रंग तहलील हो जाता है या गायब हो जाता है। ग्राम मुस्बियत और ग्राम मनफी बैक्टीरिया के दरमियान कई सारे फ़र्क पाए जाते हैं, लेकिन मैं सिर्फ आपको चंद फ़र्क बतलाऊंगा। ग्राम मुस्बत बैक्टीरिया के खलवी दीवार की दबासत 250 ता 300 आंगस्ट्रॉम की होती है, लेकिन ग्राम मनफी बैक्टीरिया की खलवी दीवार की दबासत 100 ता 150 आंगस्ट्रॉम की होती है। खलवी दीवार एक परती होती है, लेकिन ग्राम मनफी में खलवी दीवार तीन परती होती है। ग्राम मुस्बत बैक्टीरिया की खलवी दीवार में टेकोइक तुरशा पाया जाता है, लेकिन ग्राम मनफी जरासिम की खलवी दीवार में टेकोइक तुरशा गैर मौजूद होता है। जैसा कि आप स्लाइड देख रहे हैं, ये टेकोइक तुरशा ग्राम मुस्बत बैक्टीरिया में मौजूद है, लेकिन ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में टेकोइक तुरशा गैर मौजूद होता है।
इसकी खलवी दीवार में 20 ता 50 फ़ीसद पेप्टिडोग्लाइकॉन पाया जाता है, लेकिन ग्राम मनफी Bacteria की खलवी दीवार में लिपोप्रोटीन, लाइपोपॉलीसैकेराइड्स और पेप्टिडोग्लाइकॉन्स पाए जाते हैं। Bacteria की खलिए की साख्त, जैसा कि हमें पता है Bacteria की जिसामत निहायत ही छोटी होती है। इसकी साख्त को तफसील से मुताला करने के लिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप या बरक़ियाई खुर्दबीन का इस्तेमाल करना लाजमी बन जाता है। दूसरे पौधों के खलियों की तरह जरसूमी खलियों में भी खलवी दीवार, प्लाज्मा झिल्ली, खलवी माया, लोनीन मादे, राइबोसोम वगैरह वगैरह खलवी अज़वीचे पाए जाते हैं। जैसा आप ये स्लाइड देख रहे हैं, ये प्रोकैरियोटिक खलिया या जरासिम की खलिए की स्लाइड है और इस खलिए के दरमियान में जनीनी मादा मौजूद है, यानी इसको डीएनए कहते हैं। और इसके अतराफ जो आपको साख्त जो नज़र आ रही है, यानी ये जो साख्तें जो नज़र आ रही हैं, इनको पिलाई कहा जाता है और लंबी सी जो साख्त जो नज़र आ रही है इसको सूतिया या फ्लैजेला कहते हैं। इन खलियों को नक्स नवाती खलिए या प्रोकैरियोटिक सेल्स कहते हैं, यानी Bacteria के खलिए को नक्स नवाती खलिया इसलिए कहते हैं कि जनीनी मादा के अतराफ किसी किस्म की मरकज़ी झिल्ली नहीं होती है, इसलिए इन खलियों को प्रोकैरियोटिक सेल्स या नक्स नवाती खलिए कहते हैं। खलिए के अतराफ एक दबीज़ दीवार होती है जिसको खलवी दीवार या सेल वॉल कहते हैं। ये खलिए की अंदरूनी हिस्सों की हिफाजत करती है और लचकदार भी होती है। खलवी दीवार की दबासत 100 ता 250 आंगस्ट्राम की होती है। तमाम पौधों में खलवी दीवार सेल्यूलोस की बनावट की होती है, लेकिन ताज्जुब की बात है Bacteria में पाई जाने वाली खलवी दीवार ये म्यूकोपेप्टाइड से बनी होती है, यानी ये डाइसैकेराइड होता है, दो मैनोमर इकाइयों से बना होता है, पहला एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन और दूसरा एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड या एन एसिटाइल म्यूरामिक तुरशा। ये जो आप स्लाइड देख रहे हैं ये नक्स नवाती खलिए की स्लाइड है। जिस तरह हम पहले भी आपको बता चुके हैं, खलवी दीवार जो होती है ये अंदरूनी हिस्सों की हिफाजत करती है और उसके निचले जानिब पतली सी झिल्ली होती है जिसको साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन या प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं।
और खलवी दीवार की ऊपर के जानिब या खलवी दीवार को ढके हुए केसा या कैप्सूल पाया जाता है। पेनिसिलिन की मौजूदगी में Bacteria की खलवी दीवारें तहलील हो जाती हैं, जिसकी वजह से Bacteria बग़ैर खलवी दीवार के नज़र आते हैं। ऐसे Bacteria को एल फॉर्म ऑफ Bacteria भी कहते हैं। एल के मानी है लिस्टर इंस्टीट्यूट में इन Bacteria को दरियाफ्त किया गया था, इसलिए एल नाम करार दिया गया। L form of Bacteria MLB के मसावी होते हैं, यानी माइकोप्लाज्मा लाइक बॉडी के मसावी होते हैं। माइकोप्लाज्मा भी एक ऐसा खुर्द अजसाम है जिसके अतराफ़ खलवी दीवार गैर मौजूद होती है, ये सिर्फ प्लाज्मा झिल्ली से बना होता है, इसलिए कहा जाता है कि L form of Bacteria MLB के मसावी होते हैं। खलवी दीवार के अतराफ़ एक दबीज़ गिलाफ होती है जिसको केसा या कैप्सूल कहते हैं। ये जो केसे की साख्त है और उसी तरह से ये जो केसे के अंदरूनी जानिब जो पाए जाने वाली साख्त है, ये खलिए की साख्त है। केसा पॉलीसैकेराइड्स की बनावट का होता है। खलवी दीवार के निचली जानिब एक पतली सी झिल्ली होती है, इसको प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं। प्लाज्मा झिल्ली साठ फ़ीसद लहमियात, तीस फ़ीसद शहमियात और दस फ़ीसद कार्बोहाइड्रेट से बनी होती हैं। ग्राम मुस्बत Bacteria में प्लाज्मा झिल्ली अंदरूनी जानिब मुड़ी होती है। इस अंदरूनी जानिब मुड़ी हुई प्लाज्मा झिल्ली के ऊपर तनफ़्फ़ुस में रोल अदा करने वाले खामरे पाए जाते हैं, इसलिए साइंसदानों का कहना है कि ये मीसोज़ोम तनफ़्फ़ुस में रोल अदा करता है। खलवी माया में लहमियात, शहमियात, कार्बोहाइड्रेट, मादनियात, नवाती तुरशे पाए जाते हैं। खलवी माया में बहाव हरकत यानी स्ट्रीमिंग मूवमेंट नहीं होती है। जैसा आप लोगों को पता होना चाहिए कि तरक्की याफ्ता खलियों में स्ट्रीमिंग मूवमेंट पाया जाता है, लेकिन नक्स नवाती खलियों में इस तरह का बहाव हरकत या स्ट्रीमिंग मूवमेंट नहीं होती है। इन खलियों में सत्तर एस एस किस्म के राइबोसोम्स पाए जाते हैं। Bacteria में शुए तरकीबी उलवान क्रोमेटोफोर्स या लोन बरदारों में जमा हुए होते हैं और Bacteria में ग़िज़ा ग्लाइकोजन की शक्ल में ज़ख़ीरा होती है। खलवी माया में दरोमाई जाल, सब्जीने जैसे खलवी अज़वीचे गैर मौजूद होते हैं। जरासीमी खलियों में नवाती जिस्म जीनी मादा है।
ये खलिए के दरमियान में पाया जाता है। इसमें नवाती झिल्ली और मरकज़ीचा नहीं होता है। डीएनए एक दो मरगुलेदार होता है। इस स्लाइड में भी बताया गया है, दरमियान में जो पाए जाने वाला मादा, इसको जीनी मादा या जेनेटिक मटेरियल कहते हैं या डीएनए कहते हैं, और इसके अतराफ मरकज़ी झिल्ली या नवाती झिल्ली और उसके साथ साथ मरकज़ीचा गैर मौजूद होता है। Bacteria में तौलीद दो किस्म की होती है, गैर सनफ़ी तौलीद एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सनफ़ी तौलीद सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। Bacteria में पाए जाने वाली गैर सनफ़ी तौलीद को फिर से दो किस्मों में तकसीम किया गया है, दोहरी पारगी या दोहरा इंशक़ाक़ जिसको बाइनरी फिजन कहते हैं, और दूसरा दरो बजरे के ज़रिए या एंडोस्पोर्स के ज़रिए। दोहरा इंशक़ाक़ ये Bacteria की आम तौलीदी तरीक़ा है जो मुवाफ़िक़ हालात में अंजाम पाता है। इस तरीक़े में Bacteria के खलिए दो मसावी खलियों में तकसीम होते हैं। पहले मरकज़ी तकसीम अमल में आती है और फिर खलवी तकसीम वाक़ होती है। जैसा आप स्लाइड देख रहे हैं, ये जो पहला स्लाइड है, दरमियान में जो जीनी मादा है, ये जीनी मादा पहले दो डीएनए या दो जीनी मादों में तकसीम होता है, यानी डीएनए टूटकर दो हिस्सों में तकसीम होता है, इसलिए इसको कैरियोकाइनेसिस कहते हैं, यानी मरकज़ी तकसीम होती है। और उसके बाद खलिया दो दुख्तर खलियों में तकसीम होता है, इसको सेल डिवीज़न या खलवी तकसीम कहते हैं। लेकिन गैर मुवाफ़िक़ हालात में दरो बजरे के ज़रिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या गैर सनफ़ी तौलीद अमल में आती है। दरो बजरा कुर्रवी या बैज़वी शक्ल के होते हैं। दरो बजरे के अतराफ़ दबीज़ परत पाई जाती है जिसको बजरी दीवार कहते हैं। जब दरो बजरा पुख्ता होता है तो Bacteria खलवी दीवार तोड़ते हुए बजरा बैरूनी जानिब हरकत करने लगता है। Bacteria में जीनी मादा का तबादला तीन तरीक़ों से अमल में आता है। पहला पार एसाली जिसको ट्रांसडक्शन कहते हैं, दूसरा संजोग इसको कॉन्जुगेशन कहा गया, और तीसरा काया बदली इसको ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। पार एसाली क्या होता है? जब जीनियाती मादा एक Bacteria से दूसरे Bacteria में जरसोमी आकला या बैक्टीरियोफेज के ज़रिए मुंतकिल होता है तो उस अमल को पार एसाली कहते हैं। इस स्लाइड में आप देख रहे हैं ये जरसोमी आकला है, यानी बैक्टीरियोफेज या वायरस कहते हैं। इस वायरस जब जरासिम या ये जरासिम के खलिए पर मुंसलिक हो जाता है तो जरासिम में पाए जाने वाला जीनियाती मादा दूसरे जरासिम में मुंतकिल होता है। ये इस हालात को ट्रांसडक्शन या इस तौलीदी तरीक़े को ट्रांसडक्शन कहते हैं। संजोग या कॉन्जुगेशन, जब जीनियाती मादा रास्त तौर पर एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में संजोग नली से मुंतकिल होता है, इस अमल को कॉन्जुगेशन या संजोग कहते हैं। इस स्लाइड में आप देख रहे हैं दो खलिए पाए जा रहे हैं। ये जो स्लाइड बता रहे हैं ये अतिया कुनिंदा खलिया है और दाएं जानिब कबूल कुनिंदा खलिया है। इन दोनों के जानिब एक संजोग नली तैयार हुई है और इस संजोग नली के ज़रिए जब अतिया कुनिंदा में पाए जाने वाला जीनियाती मादा कबूल कुनिंदा खलिए में हरकत करता है तो इस तरीक़े को संजोग या कॉन्जुगेशन कहते हैं। काया बदली या ट्रांसफॉर्मेशन। काया बदली को ग्रिफिथ नामी साइंसदान ने दरियाफ्त किया। काया बदली में अतिया दहिंदा और कबूल कुनिंदा बैक्टीरियाई खलियों के दरमियान तबई लम्स यानी फ़िज़िकल कांटेक्ट नहीं होता है। अज़ीज़ तलबा, आज मैं आप लोगों को बैक्टीरिया की साख्त और बैक्टीरिया में किस तरह के सूतिए पिलाई पाए जाते हैं और किस तरह से तौलीद अमल में आती है, इस पर रोशनी डाली। मज़ीद मालूमात के लिए आप यूनिवर्सिटी से मुहैया करदा सिम का मुताला करें या और मज़ीद मालूमात के लिए आप इन किताबों का मुताला कर सकते हैं। A text book of fungi, bacteria and viruses by H C Dubey, a text book of fungi by P Vasishta. ख़त व खिताबात के लिए आप पता नोट करें, डॉक्टर एस मकबूल अहमद, लेक्चरर नबातियात, निज़ामत फ़ासलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्ची बावली, हैदराबाद। ईमेल पता D R S Maqbool Ahmad at Yahoo dot C O N. अगले प्रोग्राम तक मुझे इजाज़त दीजिए। आदाब।